गर्दन ली, ठीक है, और सीधी इसके अंदर डुबकी लगा दी। ये देखिए आंखें खुलने आ गई। पानी को गर्म करके, ठीक है, गर्म पानी में, गुनगुने पानी में, गर्म पानी में स्प्रे देना है, वरना क्या है कि साउंड की प्रॉब्लम आपके फार्म में आ जाएगी, साउंड आ जाएगा, जिससे कि आपके फार्म में सीआरडी बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से बन जाएगी, मोर्टेलिटी स्टार्ट हो जाएगी। आप लोगों को ये बड़ा तकलीफ रहती है कि सर आपका बैच बड़े बिगड़ते हैं, आपके में ये बीमारी आती है। भैया मेरे जैसा यूट्यूबर आपको नहीं मिलेगा। हे गाइस, welcome back, स्वागत है एक बार फिर से आपका poultry Kishaan के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हमारे जो फार्मिंग है उसको है तीसवा दिन, ठीक है। अब तीसवें दिन देखिए हम आपको मैनेजमेंट के बारे में बताते हैं, हम दवाई के बारे में बताते हैं, लेकिन आज आपके लिए खास चीज़ है कि एक छोटी सी बीमारी, उसको हम छोटी सी बोलेंगे क्योंकि हम उसको कंट्रोल कर चुके हैं। अगर उस पर ध्यान नहीं दिया आपने तो वो बीमारी काफ़ी बड़ी हो जाएगी, ठीक है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ वो बीमारी क्या है। तीसवा दिन है, फार्म में हमारा सब कुछ सही चल रहा है। बीमारी के जो लक्षण दिख गए थे हमें, दिख गए थे अट्ठाईसवें दिन। तो आप देख सकते हैं, इधर देखिए, तो ये आप बच्चा देख रहे हैं। अब ये बच्चा हमने बाहर इसलिए निकाल के रखा है कि देखिए इसमें दो तो ये मर गए हैं, एक ये डेथ हो गया है, एक उधर डेथ हो गया है। आप देख सकते हैं इनकी आंखें जो है ना वो बंद है, ठीक है, आंखें बंद है। देखिए उधर उधर उसका उसकी बंद है। और अभी इनको सुबह इनका भी उपचार किया गया है जिससे कि इनकी आंखें खुल गई हैं। सुबह ये बंद थी पूरी आंखें, जो बचना होगा वो बच जाएगा, जो मरना होगा मर जाएगा। देखिए ये ये बिल्कुल आंखें बंद करके पड़ा था, उधर भी आंखें बंद करके पड़ा था, ये ये अभी बंद कर, कर रखा है और इस इसने अभी आंखें खोली हैं। तो दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है, ये जो बीमारी है ये ए, इसको कोरोजन बोलते हैं, ठीक है। अक्सर ये बीमारी थोड़ी सी गंदगी, वायरल इन्फेक्शन उसके कारण आ जाती है, ठीक है। अगर इस बीमारी पे कंट्रोल नहीं किया तो क्या होगा? होगा ये कि बच्चा इस तरह से मरना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। आज मोर्टेलिटी थोड़ी ज़्यादा है भाई, छः सात मोर्टेलिटी हमारी आज हो गई है, ठीक है। हमारी मोर्टेलिटी बड़ी सही चल रही थी। अब इसका इलाज भी मैं आपको बताऊंगा, इसी वीडियो में बताऊंगा क्या मैंने इलाज किया है। देखिए एक जो ये घोल है ना, ये घोल कैसे तैयार होगा ये भी मैं आपको बताऊंगा। ये एक मैंने एक थोड़ा सा बढ़िया सा घोल बना के रख रखा है, ठीक है। अब क्या करते हैं, जैसे हमने क्या करा सुबह, जैसे ये बच्चा आंखें बंद कर रहा है, देखिए ये आंखें बंद कर रहा है, ठीक है। हमने क्या करा, इसका गर्दन ली, ठीक है, और सीधी इसके अंदर डुबकी लगा दी।
ये देखिए आंखें खुलने आ गई, तो ये खोल लेगा आंखें धीरे धीरे। तो सीधी गर्दन ली, इसमें डुबकी लगा दी, बैठा है, इसका इलाज समझ लो एक तरह से हो गया है। अभी सारे, अभी मैं बाद में लगाऊंगा जब वीडियो बना लूँगा, पहले सुबह एक बार मैं इनका ट्रीटमेंट ये कर चुका हूँ। ये घोल आपको एक तरह से बना के रख लेना, इस घोल में क्या है ये भी मैं आपको बताऊँगा, अपडेट मैं देता हूँ। फार्म में बच्चा 30 दिन का है, बढ़िया दाना ले रहा है, बढ़िया पानी पी रहा है। अक्सर ये बीमारी कही जाती है कि आंख बंद करके आंख में स्वेलिंग हो रही है या हेड सूज रहा है, आंख सूज रही है, आंख सूजने के कारण पूरा पूरा सर सूज जाता है, तो ये एक तरह से बीमारी आपको लगेगी। इसमें कई तरह के ट्रीटमेंट होते हैं। सबसे पहली बात, इसमें देसी इलाज भी होता है, इसमें आपका जो दवाई है वो भी लगती है। अगर नहीं लगाओगे तो ये फार्म में बहुत बुरी तरह से फैल जाएगा, और अगर बहुत बुरी तरह से फैल गया तो भैया मोर्टेलिटी को कंट्रोल करना आपके हाथ में नहीं रहेगा। मुझे 2 दिन पहले इसका अंदाज़ा हो गया था, 2 बच्चे मैंने उसमें निकाले थे, देख के कि लेबर निकाले थे कि अंदर से जो 2 बच्चा था वो आंखें बंद करके पड़ा था, हेड सूज रहा था उसका, उन्होंने अलग रख दिया है। और इसको हाँ अलग ही रखना है हमेशा, अगर इस तरह के बच्चा है तो उसको थोड़ा सा अलग कर दीजिए, हो सके तो फार्म से बाहर निकाल दीजिए, बेस्ट रहेगा, ठीक है। अब देखिए जिसका मैंने डुबकी लगाई थी ना, वो देखिए बच्चा वो आंखें खोलने लगा है, ठीक है। अभी जो ऊपर नीचे से साउंड कर रहा है, उसके गले में पानी चला गया है और पूरा उसमें आँख में भी पानी चला गया है, तो या तो ये मरेगा या ये ठीक हो जाएगा, ठीक है। दो ही कारण है। देखिए आँख तो उसने खोल ली है, ये देख सकते हैं आप, आंखें तो इसने खोल ली है, अभी बैठा था। तो ये कुछ उपचार मैं आपको बता रहा हूँ, वो सोल्यूशन में क्या क्या है उसका भी मैं बताऊंगा। कुछ स्प्रे हम उसमें कर रहे हैं, देखिए स्प्रे हम कर रहे हैं सुगी ऑक्स, ठीक है। सुगी ऑक्स आप स्प्रे कर सकते हैं। अगर आपके पास ये ना हो, वीरकॉन एस, उसका भी स्प्रे आप कर सकते हैं, ठीक है। कम से कम दिन में 3 टाइम स्प्रे आपको ये करना है, three time three time spray करना है। और दूसरी बात, इसके साथ साथ आपको जो सर्फ होता है, घड़ी सर्फ हो, निरमा तो बंद हो गया है शायद, अब नहीं मिलता, घड़ी हो, कोई सा भी सर्फ, डिटर्जेंट, उसको 20 लीटर में आपको कम से कम आधा किलो सर्फ को लेना है और स्प्रे करना है, ठीक है। 3 टाइम तो सुगी ऑक्स या वीरकॉन एस, ठीक है, और तीन, दो से 3 टाइम सर्फ, ये आपको स्प्रे करना है। हर तीसरे चौथे घंटे में ये स्प्रे आपको करना है। और करने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। करने का तरीका ये है कि भैया आपको ठंडे पानी में नहीं करना है, पानी को गर्म करके, ठीक है, गर्म पानी में, गुनगुने पानी में, गर्म पानी में स्प्रे देना है, वरना क्या है कि साउंड की प्रॉब्लम आपके फार्म में आ जाएगी, साउंड आ जाएगा, जिससे कि आपके फार्म में सीआरडी बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से बन जाएगी, मोर्टेलिटी स्टार्ट हो जाएगी। अभी क्या है, हमारा फार्म का जो खेल है वो 6-7 दिन का रह गया है। 6-7 दिन तक हम इस फार्म को संभालना है, तो हम तो चाहे तो इसका पूरे, आप पूरे 7 के 7 दिन भी स्प्रे कर सकते हैं। और हमें एक एक बच्चे पर नज़र रखनी है। जैसे ये बैठा है, ये ठीक है, देखिए उठ गया, सो रहा है हल्का बच्चा। एक एक बच्चे पे हमें पैनी नज़र रखनी है कि भैया हमें इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, हमें कोई परेशानी तो नहीं हो रही है, बच्चा कहीं आँख तो नहीं मीच रहा है, हेड तो नहीं सूझ रहा है। जो बच्चा आपको मिले उसको तुरंत बाहर निकाल के रख दीजिए, वो आपके लिए बेनिफिट रहेगा, ठीक है। देखिए ये बच्चे अगर आप फार्म में दोबारा डाल देंगे, मतलब अभी अगर ये ठीक हो गए तो ठीक है, इनको फार्म में नहीं मिलाना है। अगर फार्म में मिला दिया तो परेशानी का सामना करना पड़ जाएगा। अब देखिए मैं आज इस सोल्यूशन की बात बताता हूँ, इस सोल्यूशन में क्या क्या है, क्योंकि मैं बार बार बत, बात बताना भूल जाऊँगा। तो इसमें क्या है, डिटर्जेंट और सुगी ऑक्स, इन दोनों को मिलाकर हमने एक ये थोड़ा सा सोल्यूशन बना लिया है। डिटर्जेंट और सुगी ऑक्स का जो हमने स्प्रे करा था उसी का हमने एक तरह से सोल्यूशन बना के रख रखा है। इसमें इसमें हम इसकी डुबकी लगा रहे हैं बार बार, जिससे कि इसकी आंखें जो हैं वो थोड़ा सा जो स्वेलिंग है वो कम हो जाए और खुलनी स्टार्ट हो जाए, गंदगी उसकी चली जाए, ठीक है। ये चीज़ है। और इधर देखिए हमारा जो हम डॉगी का भी अपना इंट्रोडक्शन कराते हैं, सीजर। तो ये अभी खा पी के मस्त अपना मज़े में है, लेट रहा है और ये बड़ा परेशान करता है आजकल। और ये कुछ एक सब्सक्राइबर ने पूछा, सर आपने डॉगी कितने का लिया, कितने का लिया। देखिए ये डॉगी बस हमारा एक तरह से आ ही गया है, <laughs> ठीक है। और प्राइस कभी किसी का रिवील नहीं करना चाहिए, लेकिन ये जो बच्चा है बहुत ही बढ़िया है और एकदम शांत दिमाग का, तेज़ बहुत है, ये एकदम तेज़ बहुत है। अभी एकदम खा पी के, अभी इन्हें खाना वाना खाया है, खाना खा के एकदम से बैठ गई है। इसका नाम सीजर है। और इसमें कल इसने क्या कर रखा था, कल इसने एक फार्म में फार्म में घुस के एक मुर्गे की पूरी गर्दन अपने मुंह में ले रखी थी और उसको मार नहीं रहा था, गर्दन लेके उसके साथ खेल रहा था, उसको प्रेस नहीं कर रहा था, ठीक है। और वो बच्चे का क्या था कि उसका जो आंखें बंद थी, वरना तो वो घबराहट में मर जाता। <laughs> तो मुंह में ले रखा था, मुंह मुंह से इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था, क्योंकि उस बच्चे की आंखें बंद थी तो ये इसके साथ खेल रहा था। बच्चों को नहीं मारता, अगर आपके फार्म में ये खुल जाता है तो ये पूरे फार्म में घूमे आएगा, मारेगा नहीं। ये जो चिकन खाता है, ये जो जो बीक वर्ड होता है उसको उसको हम कटवा देते हैं, या फिर जो फ्रेश मरा हुआ होता है उसको उबाल कर इसको दे देते हैं, तो इसका काम चल जाता है। उधर ये काशी फल भी खा लेता है, कभी कभी काशी फल रखा है उधर, सब्जी वगैरह भी खा लेता है। तो ये चीज़ है। हाँ, और दूसरी बात, हम ये थे अपने पॉइंट पे बात पे, सुगी ऑक्स का स्प्रे आपको तीन टाइम करना है, ठीक है। और ये एक आती है डी सैनर नाम की, ठीक है। ये आपका एक इम्यूनिटी बूस्टर भी काम करती है, एक तरह से आपकी जो सीआरडी है उसको भी कंट्रोल करेगी, ठीक है। इसको भी हमने एक तरह से अपने टैंक में लगाया है डिसनर, और काफ़ी अच्छी प्रोडक्ट ये आ, लगता है। और ये प्रोडक्ट भी आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, आप अमेज़न पे या फिर हमारे Whatsapp Group पे कहीं भी आप शेयर करेंगे ये मिल जाएगा। तो ये भी लगाया है हमने और ये भी हमने लगाया, ये ड्रिंकर डोज हमने दी है, ठीक है, इसका स्प्रे करा है। और और साथ ही साथ हमने इसमें लगाया है ये विटामिन, ठीक है।
जोविटॉल एच, ठीक है, जोविटॉल एच लगाया है। इसकी जो विटामिन्स है, विटामिन्स के साथ हमने एंटीबायोटिक्स में समझ एक तरह से दिया है, तो ये इसकी जो साउंड प्रॉब्लम है उसको हल्का सा डाउन कर देगा। क्योंकि हमने भी एक गलती करी थी कि हमने जो इसमें स्प्रे किया था वो एक टाइम हमने ठंडे पानी में कर दिया, तो हल्का साउंड इसमें प्रोड्यूस हो गया है। तो भैया उसी साउंड को हमें कंट्रोल करना है, तो ये चीज़ भी हमने इसलिए लगा दी है एंटीबायोटिक के साथ। और इसका बहुत ही सही तरीके से ट्रीटमेंट किया जाता है। अगर कोराइजा अगर आपके फार्म में आ जाती है तो उसका ट्रीटमेंट करना बड़ा ही आवश्यक होता है। चलिए, ये एक फार्म का अपडेट था। ये फार्म हमारा जो था ये इसमें तेईस सौ बच्चा पड़ा है, ठीक है। अभी देखिए आज इसमें थोड़ा सा मोर्टेलिटी परसेंटेज ज़्यादा है, आपके सामने मोर्टेलिटी परसेंटेज मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। कम होती है मैं तो मैंने नहीं दिखाता, लेकिन ज़्यादा होती है तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे काम चल रहा है, कैसे काम किया जाता है मुर्गा फार्म में। तो चलिए हम आपको सेकेंड फार्म में भी दिखा देते हैं, सेकेंड फार्म में क्या स्थिति है। तो आइए सेकंड फार्म में दिखा देते हैं। सेकंड फार्म में जो है वो इतना प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। कोराइजा उसमें नहीं बना है, इक्का दुक्का बच्चा निकला था तो जिससे कि हमने उसको अलग कर दिया, तुरंत अलग कर दिया था। और स्प्रे जो सेम स्प्रे है वो सेम स्प्रे हमने इसमें भी लगा रखा है, ठीक है। आज हमारा थोड़ा प्लान है कि ये थोड़ी जगह बढ़ा दी जाए, ठीक है। जगह बढ़ा दी जाएगी तो इससे इसका हमारा बेनिफिट हो जाएगा। अब एक चीज़ देख लीजिए, ये ये हमारा जो बच्चा है ये आराम से दाना पानी ले रहा है, बढ़िया खा पी रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें ऐसा कोई भी समस्या नहीं है। एक फार्म में ज़्यादा समस्या चल रही है, उसको हम पूरा कर लेंगे। मुर्गे का आप साइज़ देख सकते हैं, ठीक है। तीस दिन का आज ये बर्ड हो गया है और तीस दिन में हमारा जो भी इसमें रहा है वो आपके सामने है। आप लोगों को ये बड़ा तकलीफ रहती है कि सर आपका बैच बड़े बिगड़ते हैं, आपके में ये बीमारी आती है। भैया मेरे जैसा यूट्यूबर आपको नहीं मिलेगा। मैं आपसे एक चीज़ बता देता हूँ कि मैं छोटी छोटी बातें अपने फार्म की शेयर करता हूँ। मुर्गा मरता है उसके बारे में भी, उसके बारे में मैं जानकारी देता हूँ। मुर्गा नहीं मरता तो जानकारी देता हूँ। फार्म में क्या कंडीशन चल रही है ये जानकारी देता हूँ। मैं उन यूट्यूबर की तरह नहीं हूँ जो फार्म में आपने जो भी कंडीशन होती है वो ना बताकर बस अच्छा ही अच्छा दिखाएं। भैया यहाँ बुरा भी दिखाया जाता है, यहाँ अच्छा भी दिखाया जाता है। तभी तो मेरा चैनल जो बहुत ही जल्दी ग्रोथ लेके एक रेस्पेक्टेड चैनल मेरा बन गया है। आप कहीं भी अगर गूगल पे भी सर्च मारोगे poultry Kishaan को तो भी मेरी वीडियोस आ जाएंगी। और अधिकतर अधिकतर जो मुझे भी नहीं जानते होंगे पर मेरे चैनल को ज़रूर जानते होंगे, ठीक है। तो ये मैं आपको एक बार लीटर क्वालिटी दिखाता हूँ। लीटर क्वालिटी ये देखिए कितनी बेस्ट लीटर क्वालिटी हो रही है, और ऐसी है पूरे फार्म में लीटर क्वालिटी, ठीक है। लीटर क्वालिटी बढ़िया हो रही है, मुर्गा बढ़िया दाना पानी खा रहा है, सब कुछ ले रहा है। छः से सात दिन हमको बस मुर्गा रोकना है अपना, उसके बाद हम छत्तीसवें सैंतीसवें दिन अड़तीसवें दिन इसको उठवा देंगे निश्चित तौर पर।
एक हफ्ते का खेल है, ठीक है। अभी देखिए कोला-, कोलाइजा चल रहा है, अपना कोलाइजा चल रहा है, तो हमने इसमें अभी कोई भी ग्रोथ प्रमोटर नहीं लगाया, वरना इसमें हम ग्रोथ प्रमोटर का इस्तेमाल करते और ज़रूर करते। और देखिए अभी गर्मी तो हो रही है, थोड़ा सा गर्मी हो रही है, गर्मी बढ़ रही है, पर इतनी नहीं है। जो भी हम ग्रोथ प्रमोटर अब इसमें लगाएंगे वो शाम के नंबर में ज़रूर लगाएंगे, अगर, अ, ज-, जैसा ही पॉसिबल होगा वो मैं आपको उसका अपडेट दूंगा। आप देख सकते हैं बर्ड हैप्पी है, अपना दाना पानी फीडिंग, अ, ड्रिंकिंग सब बढ़िया से इंटेक कर रहा है, ठीक है। हमें सिर्फ देखना है कि हमारे फार्म में वायरल ना हो, ठीक है। वायरल होगा तो दिक्कत आ जाएगी। अभी देखिए इसमें जो चल रहा है ना, इसमें जो समस्या चल रही थी, अ, जो को-, कोराइजा था, डर उस फार्म में ये था कि उस फार्म से ये इस फार्म में ज़्यादा शिफ्ट ना हो जाए, क्योंकि 2 से 3 बच्चे हमने इसमें भी पकड़े थे, ठीक है, जिनकी आंखें बंद हो चुकी थी, हेड सूज रहा था। तो हमने सेम स्प्रे, ठीक है, एक तो डिटर्जेंट का स्प्रे, दूसरा सुगियोक्स का स्प्रे, अगर ज़रूरत पड़ी, ठीक है, ज़रूरत पड़ी तो पार्ट ए पार्ट बी का भी स्प्रे इसमें हम करा देंगे। जिन पे सुगियोक्स नहीं है, ठीक है, वो वीरकॉन एस का स्प्रे कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो मॉर्टेलिटी परसेंटेज है या जो वायरल फैलने की जो तीव्रता है वो कम हो जाएगी। और उसको अगर आपने सही टाइम रहते अगर उसको कैच कर लिया, पकड़ लिया, तो आपका नुकसान नहीं होगा। अगर टाइम रहते हुए नहीं कैच किया, नहीं ध्यान दिया कि फार्म में क्या हुआ है, बस मौज मस्ती में रह गए, तो वो समस्या आपके सामने ज़्यादा बन जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ का आपको विशेष ध्यान देना है कि ऐसा ना हो कि हमारे फार्म में अगर कोई प्रॉब्लम चल रही है, परेशानी चल रही है, तो भैया उसका सोल्यूशन आप टाइम टू टाइम करें। अब देखिए एक बच्चा ये यहाँ पर हमें मरा हुआ दिख रहा है, लेकिन भैया ये वीक है, ये वीक बच्चा है, छोटा बच्चा है, अगर ये मर भी गया नॉर्मल डेथ है, ठीक है। अब इसको हमें बाहर निकलवा देना है, जैसे मर जाता है तो इनको बाहर निकलवा देते हैं, पर छोटा बच्चा है, अगर वीक आपके फार्म में मर रहा है तो उसको कोई भी अपना स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है, इक्का दुक्का मर जाता है बच्चा, ठीक है। अभी ट्रीटमेंट थोड़ा सा बंद कर रखा है, हम हमारा जो इस टाइम जो बैच है सही ग्रोथ कर रहा है, सब सही चल रहा है, हमें प्रॉब्लम कुछ नहीं है। बस प्रॉब्लम थी हमें कोराइजा से, अगर कोराइजा इसमें अगर रहेगा तो हमको इसमें दिक्कत का सामना करना, बच्चा कुछ खाएगा पिएगा नहीं, अंधा हो जाता है, कुछ खाएगा पिएगा नहीं। और स्प्रे से हमें आप विशेष ध्यान देना है, स्प्रे हमेशा गर्म पानी में देना है, ताज़े पानी में स्प्रे मत दे देना, वरना साउंड की प्रॉब्लम बहुत अधिक हो जाएगी, सीआरडी को कंट्रोल नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको विशेष ध्यान देना है, ठीक है। निपिल में सिस्टम हमारा, मैं हर बार निपिल चेक कराता हूँ, निपिल में हमारा बढ़िया पानी ले रहा है बच्चा, ठीक है, बढ़िया दाना खा रहा है, कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। अगली बार हमें क्या करना है भैया, ये बैच निकलने के बाद हमको फ़ैन वगैरह सही करने हैं, कुछ फ़ैन में कमी आ गई है, कुछ बंद हो गए हैं, कुछ के कंडेंसर ख़राब हो गए हैं, तो ये लाइट की फिटिंग इस बार हम दोबारा करेंगे। साथ ही साथ ये साइड का जो पंडाल है इसका भी अभी इंतजाम करना पड़ेगा। देखिए धूप आने लगी है और बच्चा अब साइड से बैठने लगा है, ये नहीं होना चाहिए, वो तो बच्चा थोड़ा सा हल्का कर रखा है इस बार, उधर ज़्यादा बच्चा है, इधर थोड़ा सा कम है, तो ये चीज़ हमें कंडीशन का ध्यान देना है।
और अभी देख सकते हैं मैं पूरे फार्म में घूम के आ रहा हूँ तो सारा फार्म एकदम नॉर्मल है, सही कंडीशन में आप हमारा फार्म काम कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों यही एक वीडियो आपके सामने शेयर किया था। अगर आपके फार्म में इस तरह की बीमारी आ जाती है तो आप क्या करें, आपको क्या करना है, आपको किस तरह से उसको हैंडल करना है दवाई मेडिसिन को। इतना पैनिक नहीं होना है, पैनिक हो गए तो और ज़्यादा काम ख़राब होगा। पैनिक नहीं होना है, सिर्फ सही टाइम पे सही मेडिसिन अगर मिल जाए तो आपको कोई भी परेशानी मुर्गा फार्म या poultry farm करने में नहीं आएगी। तो दोस्तों ये एक छोटा सा वीडियो था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अगर चैनल को आप कर सकते हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान जय किसान।